जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप सब। तो आज हम लोग देखेंगे Bihar Police भर्ती 2022 का Practice Set 8 देखेंगे। इससे पहले हम लोगों ने जो है 7 तक कंप्लीट कर लिया है। यदि आप नहीं देखें तो प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ पर आपको सारे वीडियो मिल जाएंगे। और इसका जो प्रतिदिन आपको एक एक सेट चलाया जा रहा है, तो आप लोग प्रतिदिन शाम को 8 बजे से लाइव क्लास में जुड़िए और अपना अभी से ही तैयारी शुरू कर दीजिए। चलिए हम लोग इसको शुरू करते हैं। इस सेट में आपको पूरे 100 प्रश्न देखने को मिलेगा। ये रहा हम लोग का मॉडल Practice Set 8। और यदि आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में Telegram का लिंक है, वहाँ से आप लोग ज्वाइन हो जाइए। और कुछ बच्चे कह रहे हैं कि सर ये कौन सा बुक है, तो आपको बता दें कि यह जो हम लोग अभी Practice Set लगा रहे हैं तो ये स्पार्क पब्लिकेशन का बुक है, ठीक। चलिए यहाँ से हम लोग इसको शुरू करते हैं। यहाँ से पहला जो प्रश्न स्टार्ट होता है ये अब आपका हिंदी और अंग्रेजी का जो कि है, और निर्देश दिया गया है कि प्रश्न संख्या 1 से 2 तक प्रत्येक प्रश्न में दिए गए शब्द में प्रयुक्त संधि के प्रकार का चयन करें और उसके नीचे दिए गए विकल्पों में से आपको जो है विकल्पों में से के करना है। जैसे कि जो मनोरंजन दिया गया, देखिए यहाँ पर मनोरंजन दिया गया है, तो ये कौन सा संधि है? मनोरंजन जो होता है ये विसर्ग संधि होता है, ठीक। ऑप्शन आपका डी है। और अगला जो प्रश्न यहाँ से हम लोग का है कि स्वागत है, तो स्वागत कौन सा संधि है? स्वागत जो होता है ये आपको यण संधि होता है, ठीक। ऑप्शन आपका बी जो है बिल्कुल करेक्ट है। जो भी फ्रेंड बी बता रहे हैं तो उनका बिल्कुल सही है। आपको यदि आंसर याद हो तो आप लोग चैट बॉक्स खुला है, आप लोग कमेंट करते रहिएगा, ठीक। चलिए यहाँ से आपका तीसरा जो प्रश्न है कि प्रश्न संख्या 3 से 4 तक जो दिया गया है कि प्रत्येक शब्द के लिए उसके नीचे दिए गए विकल्पों में से यहाँ पर उपयुक्त समास छांटना, जैसे कि देशांतर, ये जो देशांतर शब्द है ये कौन सा समास है? तो आपका राइट आंसर होगा ये कर्मधारय समास है, ठीक। चलिए अगला यहाँ से प्रश्न हम लोग का है कि चौराहा, तो चौराहा कौन सा समास है? आपको राइट आंसर होगा द्विगु समास है। देखिए जो द्विगु समास होता है इसका पहला वाला जो शब्द होता है, पहले वाला जो वर्ड होता है वो आपको संख्यावाचक होता है। जैसे कि यहाँ से हम लोग का चौराहा है, तो चौराहा यहाँ पर जो है 4 यानी कि 4 से बना हुआ चौ है, तो ये आपको क्या होगा द्विगु, द्विगु जो है समास होगा, ठीक। चलिए अगला प्रश्न यहाँ से हम लोग का निर्देश दिया गया कि प्रश्न संख्या 5 से 6 तक प्रत्येक प्रश्न के लिए दिए गए वाक्य वाक्य में से रिक्त स्थान की उपयुक्त शब्द द्वारा जो है पूर्ति के लिए कुछ विकल्प प्रस्तावित है, उपयुक्त विकल्प आपको जो है चुनना है। जैसे कि राष्ट्र की डॉट के लिए शहीदों ने अपना बलिदान कर दिया, तो यहाँ पर क्या होगा, राष्ट्र के शान के लिए क्या होगा, राष्ट्र की शान के लिए जो है लिए जो शहीदों ने अपना बलिदान दे दिया। ऑप्शन इसमें हम लोग का बी जो है सुटेबल है, ठीक। चलिए अगला प्रश्न यहाँ से हम लोग का है कि धैर्यवान व्यक्ति विपत्ति में भी डॉट डॉट नहीं होता है, क्या नहीं होता है? तो वह विपत्ति में भी विचलित नहीं होता है, ठीक। चलिए अगला यहाँ से प्रश्न हम लोग का है कि हिंदी की विशिष्ट बोली जैसे कि ब्रज भाषा किस रूप से यहाँ पर किस रूप में सबसे अधिक प्रसिद्ध है? तो ब्रज भाषा जो है सबसे अधिक प्रचलित है आपको काव्य भाषा में, ठीक। ऑप्शन आपका डी जो है बिल्कुल करेक्ट है। और अगला प्रश्न 8 नंबर देख लीजिए कि वाक्य का शब्द युग में यदि शब्द है तो अनुच्छेद का युग में निम्नलिखित में से कौन सा होगा। देखिए प्रश्न है कि यदि वाक्य का जो शब्द शब्द युग में जो यदि शब्द होता है तो अनुच्छेद का शब्द युग्म क्या होगा? तो अनुच्छेद का हो जाएगा वाक्य, ठीक। ऑप्शन आपका इसमें सी जो है बिल्कुल करेक्ट है। और अगला प्रश्न देख लीजिए, यहाँ से हम लोग का नौ नंबर जो प्रश्न है, कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सी भाषा देवनागरी लिपि में नहीं लिखी जाती है? तो देवनागरी में जो देखिए यहाँ से आपका मराठी भाषा है, बिल्कुल ये देवनागरी में नहीं लिखा जाता है। बाकी जो गुजराती हो गया, उड़िया हो गया या फिर सिंधी हो गया, ये सभी देवनागरी में लिखा जाता है, ठीक। चलिए अगला प्रश्न हम लोग का है कि एक मनई के, यहाँ पर एक मनई के दुई बेटवे रहीन, यहाँ पर मनई होगा, चलिए देखते हैं। एक मनई के दुई बेटवे रहीन, ओह माँ लहुरा अपने बाप से कहिस दादा धन माँ जवन हमार हिंसा लगत होए तवन हमका दे दो। देखिए ये प्रश्न जो है कि यह अवतरण जो है, ये अवतरण जो है हिंदी के किस बोली में है, यानी कि यह जो वर्ड जो पूरा दिया गया है ये आपको कौन सी भाषा में लिखा गया है, हिंदी के। तो हिंदी के जो ये भाषा लिखा गया है आपका राइट आंसर होगा ये भोजपुरी में लिखा गया है, ठीक। ऑप्शन आप लोग ए कर लीजिएगा, ठीक। चलिए अगला यहाँ से हम लोग का ग्यारह नंबर से जो प्रश्न है आपका ग्यारह से लेकर पंद्रह तक, तो इसमें टोटल एक सेट में पाँच जो प्रश्न अंग्रेजी के पूछे जाते हैं। तो प्रश्न है कि find out which part of a sentence है एन एरर। देखिए इसमें से क्या है कि एक वाक्य को तीन भाग में जो आपको डिवाइड कर दिया गया और आपको बताना है कि इस पूरे वाक्य में कहाँ पर जो है आपको गलती किया गया। जैसे कि you could be better off this day और and his enable you to have little more fun. यहाँ पर किसका पर जो आपको अनावश्यक है या फिर आपको जो क्या करना है कि नो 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 एरर, यानी कि जब देखिए कि गलती नहीं है तो आप नो एरर लगा सकते हैं। तो हालांकि यहाँ पर जो गलती क्या किया गया है कि देखिए इसमें जो गलती है आपका बेटर ऑफ, यहाँ से आप देख रहे हैं ये जो बेटर ऑफ का प्रयोग किया गया है, यहाँ पर यदि वेल ऑफ का प्रयोग होता तो ये अधिक जो है उपयोग यानी कि बहुत अच्छा होता। तो यहाँ पर क्या होगा कि वेल ऑफ का जो है प्रयोग होगा, ठीक। चलिए अगला प्रश्न यहाँ से हम लोग का है कि choose the one which expresses the right meaning of the यहाँ पर गिवन है। जैसे कि यहाँ पर क्लोसल है तो क्लोसल का आपको सेम मीनिंग देना है, जैसे कि पर्यायवाची में नहीं देते हैं कि मान लीजिए कि एक आदित्य, मान लीजिए कि सूरज का जो एक शब्द होता है, जैसे कि सूरज का पर्यायवाची होता है, क्या होता है, सूरज का होता है आपका आदित्य होता है, भास्कर होता है। तो उसी प्रकार यहाँ से आपको जो ग्लोसल दिया है, ग्लोसल का मतलब होता है प्रचंड, अति विष होता है। तो इसका हम लोग क्या कर सकते हैं, इसका हम लोग प्रचंड के हम लोग सेम मीनिंग कर सकते हैं। यहाँ पर जो है गिगनेटिक, गिगनेटिक का मतलब होता है आपका कि विशाल होता है, ठीक। तो प्रचंड और विशाल में कुछ खास अंतर नहीं है, तो ये दोनों सेम ही है, ठीक। चलिए तेरह नंबर जो प्रश्न है कि choose the one which opposite right meaning of the यहाँ पर गिवन है। जैसे कि कॉन्फॉर्म है तो कॉन्फॉर्म का अपोजिट क्या होता है, पहले जान लीजिए कि कॉन्फॉर्म मतलब होता क्या है। तो कॉन्फॉर्म मतलब होता है अनुरूप होना, ठीक। तो इसका हम लोग अपोजिट कर सकते हैं डिफर। डिफर का मतलब होता है अलग होना, पृथक होना। तो यहाँ से आपका ऑप्शन ए जो है बिल्कुल करेक्ट है, ठीक।
चलिए अगला प्रश्न हम लोग का है कि find the wrongly spelled word. देखिए इसमें से चार जो आपको वर्ड दिया गया है, इसमें आपको ढूंढना है कि कहाँ पर जो है कौन से वाक्य में गलती किया गया है। तो देखिए यहाँ पर कॉन्टेम्प्ट है, देखिए कॉन्टेम्प्ट, ये कॉन्टेम्प्ट का मेलिंग बिल्कुल गलत है। कॉन्टेम्प्ट का मतलब होता है तिरस्कार करना और घृणा करना, और इसमें गलती क्या है कि यहाँ पर टी के बाद क्या है, ए का प्रयोग किया गया है, लेकिन यहाँ पर टी के बाद ए नहीं होता है, बल्कि यहाँ पर टी के बाद ई का प्रयोग होता है, तब ये तिरस्कार और घृणा करना होता है, ठीक। पंद्रह नंबर जो हम लोग का प्रश्न है कि out of four alternatives choose the one which can be substitute for the given word या फिर सेंटेंस। तो देखा रहा है कि प्रश्न है कि अ गवर्नमेंट बाय ऑफिशियल्स, तो अ गवर्नमेंट बाय ऑफिशियल्स का मतलब होता है अधिकारियों द्वारा एक सरकार। तो यहाँ हम लोग कर सकते हैं ब्यूरोक्रेसी, क्या कर सकते हैं, ब्यूरोक्रेसी का मतलब होता है नौकरशाही। तो जो कि आपका ऑप्शन जो है आपका डी जो है बिल्कुल सही नहीं हम लोग का देखिए ये इसका ये जो पूरा अंग्रेजी है तो इसका देखिए होता है ना कि अनेक शब्द के लिए एक शब्द, तो वही यहाँ पर ये अंग्रेजी में पूछा गया है, जो कि आपको यहाँ से दिया गया है ये अनेक शब्द और उसको आपको बनाना है एक शब्द, ठीक। चलिए अगला यहाँ से हम लोग का जो सोलह नंबर प्रश्न है ये आपको सामाजिक विज्ञान यानी कि आपके जीके का प्रश्न स्टार्ट हुआ, ठीक। प्रश्न है कि सी ऑफ ट्रैविलिटी स्थित है कहाँ पर, तो ये सी ऑफ ट्रैविलिटी जो स्थित है ये चंद्रमा पर स्थित है, ठीक। देखिए यहाँ पर सी ऑफ क्या बोलते हैं, सी ऑफ जो है ट्रैविलिटी कहते किसको हैं, तो देखिए इसको से यहाँ पर देखिए ट्री ऑफ ट्रेविलिटी को जो होता है शांत सागर और चंद्रमा पर स्थित है। इसको क्या है कि शांत सागर के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है, आपको यह याद रखना है, ठीक। और चंद्रमा का पृष्ठ भाग जहाँ सूर्य की किरणें नहीं पहुँचती है उसे शांत सागर कहते हैं, ठीक। चलिए अगला यहाँ से हम लोग का सत्रह नंबर जो प्रश्न है, यह प्रश्न है कि साइलॉक कौन सी पुस्तक का एक मुख्य पात्र है। देखिए साइलॉक जो है पूछा गया है कि कौन से एक पुस्तक का एकमात्र भाग है, पात्र है, तो आपका राइट आंसर होगा मार्चेंट ऑफ वेनिस का एक मुख्य पात्र है। ऑप्शन आपका बी ए है जो बिल्कुल इसमें करेक्ट है। और अगला प्रश्न देख लीजिए कि संरचनात्मक बेरोजगारी किस कारण उत्पन्न होती है, तो देखिए बहुत ही अच्छा प्रश्न है कि संरचनात्मक संरचनात्मक जो बेरोजगारी होती है यह उत्पन्न होता है अपस्फीति की दशा में, आपको याद रखना है अपस्फीति के दशा में यह उत्पन्न होता है, ठीक। चलिए नेक्स्ट प्रश्न है कि भारत में सर्वाधिक चांदी उत्पन्न करने वाला प्रदेश कौन सा है। देखिए यहाँ पर सबसे जो अधिक चांदी का उत्पादन होता है तो वह आपके राजस्थान में, ठीक। चलिए नेक्स्ट प्रश्न यहाँ से हम लोग का है कि अमेरिका द्वारा खाड़ी युद्ध, यहाँ पर देखिए खाड़ी युद्ध द्वितीय में जो है किस पर और कब आक्रमण किया गया, तो जो द्वितीय में आक्रमण किया गया था यहाँ पर इराक पर, इराक के द्वारा जो है क्या पर है कि अमेरिका द्वारा इराक पर जो है 20 मार्च 2003 को यह आक्रमण किया गया, ठीक। चलिए नेक्स्ट प्रश्न है कि अयोध्या के पास कौन सी नदी बहती है, तो अयोध्या के पास सरयू नदी बहती है, ठीक।
अगला जो प्रश्न यहाँ से हम लोग का है कि भारत की मुख्य भाषा को किस अनुसूची में शामिल किया गया है? तो इसको शामिल किया गया है आठवीं अनुसूची में, ठीक है। आपको याद रखना है कि भारत की जो मुख्य भाषा को आठवीं अनुसूची में शामिल किया गया है। नेक्स्ट जो प्रश्न है कि भारतीय संविधान में कहा गया है कि क्या कहा गया है? तो देखिए भारतीय संविधान में कहा गया है कि भारत की राज्य भाषा होगी, क्या होगी? भारत की राष्ट्रीय भाषा होगी, राज्य भाषा नहीं राष्ट्रीय भाषा होगी। ऑप्शन आपका ए जो है बिल्कुल इसमें करेक्ट है, ठीक। चलिए अगला हम लोग का प्रश्न है कि क्विटजल किस देश की मुद्रा है? तो क्विटजल होता है आपको ग्वाटेमाला, यहाँ पर देखिए ग्वाटेमाला की ये मुद्रा है क्विटजल, ठीक। चलिए नेक्स्ट प्रश्न यहाँ से हम लोग का 25 नंबर जो प्रश्न है कि मौर्य दरबार में ग्रीस के राजदूत का नाम था, क्या था? तो ग्रीस के राजदूत का नाम था मेगास्थनीज, ठीक। अगला प्रश्न है कि दिल्ली सुल्तान, दिल्ली सुल्तान का शासन कब प्रारंभ हुआ? यहाँ पर कब जो है प्रारंभ हुआ था? तो आपको याद होगा ये 1206 ईस्वी में जो है प्रारंभ हुआ था, ठीक। चलिए अगला प्रश्न यहाँ से हम लोग का है कि भारत में चमड़े की प्रतीक मुद्रा किसने प्रारंभ की? तो यह जो प्रतीक मुद्रा है यह मोहम्मद बिन तुगलक के द्वारा जो है प्रसिद्ध किया गया। यहाँ पर प्रतीक किया गया, प्रसिद्ध नहीं बल्कि प्रतीक किया गया, ठीक। चलिए अगला प्रश्न हम लोग का कि कौन सा प्राचीन भारतीय साम्राज्य नीचे उसकी राजधानी के साथ गलत जोड़े के रूप में जो है अंकित किया गया है? जैसे कि मौर्य का हो गया पाटलिपुत्र से, और पांडवों का जो हो गया मदुरई से, पल्लव का जो होगा वेल्लोर से, और कलकतिया का जो हो गया यह वारंगल से। कौन सा गलत है इसमें देखना है कि कौन सा जो जोड़ा है यह गलत मिलाया गया है। तो आपका राइट आंसर होगा ये जो पल्लव का वेल्लोर से है ये बिल्कुल गलत है। तीन जो है इसमें आपका मौर्य का जो पटना से, और जो पांडव का तो मदुरई थे, और कलकतिया का जो यहाँ पर बारंगल से ये बिल्कुल सही है, ठीक। चलिए अगला प्रश्न है कि नप्पे किसका एक प्रकार है? तो नप्पे जो है यह एक आपको वलित संरचना का एक प्रकार है, ठीक। चलिए अगला प्रश्न है कि पनामा नहर स्वेज नहर से भिन्न है क्यों? देखिए जो पनामा नहर है स्वेज नहर से पूछा गया कि भिन्न है क्यों, तो आपका राइट आंसर क्या होगा? यह भिन्न है कि इसमें लॉक जल जो जलपास प्रणाली, देखिए आपका पनामा और स्वेज नहरों के बीच जो एक सबसे बड़ा है, और एक इस स्वेज नहर में कोई, देखिए स्वेज जो नहर है ना इसमें कोई जो है लॉक नहीं है, बल्कि यहाँ पर जो पनामा नहर है, पनामा नहर में आपको जो है लॉक जो है देखने को मिलता है, ठीक। यही इसमें आपको जो भिन्नता है। चलिए अगला प्रश्न हम लोग का है कि ब्रह्म समाज की स्थापना किसने की थी? तो इसकी स्थापना किसके द्वारा किया गया था? आपका राइट आंसर होगा यह राजा राम मोहन राय के द्वारा जो है ब्रह्म समाज की स्थापना किया गया, ठीक। चलिए नेक्स्ट प्रश्न हम लोग का यहाँ से बत्तीस नंबर है कि हूँ इज़ कलाम, क्या है कलाम पुस्तक के लेखक कौन है? देखिए यहाँ पर हूँ इज़ कलाम, क्या है कलाम पुस्तक के लेखक कौन है? तो आपका राइट आंसर होगा आर रामनाथन है, ठीक है। आपको याद रखना है राम आर रामनाथन। यदि किसी भी प्रश्न में आपको डाउट हो तो आप लोग कमेंट करिएगा कि सर इसका जो आंसर आप है गलत बता रहे हैं, तो मैं आपको जो है उसका जो है आपको सोल्यूशन मिल जाएगा। एक जो पिछला हम लोग का जो सेट था ना, तो उसमें आपको जो है अशनानगर से जो कुछ प्रश्न फंसा हुआ था, तो उसका राइट आंसर क्या होगा कि मोहनजोदड़ो होगा, ठीक। चलिए अगला प्रश्न यहाँ से हम लोग का है कि ओ टी आई एस किसका ब्रांड नाम है? तो ये जो ओ टी आई एस जो होता है यह आपका लिफ्ट ऑफ एलिवेट्स का जो है ब्रांड नाम है, ठीक। आप लोग ऑप्शन सी कर लीजिएगा। और नेक्स्ट प्रश्न हम लोग चौंतीस नंबर देखते हैं कि भारत का national atlas and thematic mapping organisation निम्नलिखित में से किस स्थान पर अवस्थित है? तो यह अवस्थित है कहाँ पर? कोलकाता में, ठीक। आपको याद रखना है ये कोलकाता में अवस्थित है। और अगला प्रश्न हम लोग का है कि भारत यहाँ पर जब भारत को आज़ादी मिली तो उस समय ब्रिटेन के प्रधानमंत्री कौन थे? देखिए यहाँ पर ये जो प्रश्न है बार बार पूछा जाता है कि जब हम लोग का भारत का जो उन्नीस सौ सैंतालीस में आज़ादी मिली तो ब्रिटेन के उस समय प्रधानमंत्री कौन थे? देख लीजिए यहाँ पर रॉबर्ट क्लाइव है, माउंटबेटन है और यहाँ से हम लोग का क्या है, यहाँ पर विंस्टन चर्चिल है और एटली है। तो कौन सा होगा इसमें? हम लोग का एटली होता है, ठीक। आपका ऑप्शन जो है डी इसमें बिल्कुल करेक्ट है। और अगला प्रश्न है कि भारत का राष्ट्रपति बनने की योग्यता के लिए न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए? तो देखिए यदि आप राष्ट्रपति बनना चाहते हैं तो आपकी उम्र जो है पैंतीस वर्ष होना चाहिए, यह अनिवार्य है। अगला प्रश्न हम लोग का है कि मानस वन्य जीव उद्यान कहाँ है? तो मानस वन्य जीव अभ्यारण्य जो है आपको असम है, ठीक। ऑप्शन ए जो है बिल्कुल करेक्ट है। और अगला प्रश्न हम लोग का कि एशियन डेवलपमेंट बैंक का मुख्यालय यानी कि हेडक्वार्टर कहाँ पर है? तो इसका जो है मनीला में, ठीक है। आपको याद रखना कहाँ पर है ये, मनीला में। अगला उनचालीस नंबर जो प्रश्न है कि भारत के किस राज्य में विधानसभा के सदस्यों की संख्या सर्वाधिक है? तो विधानसभा जो सदस्यों की संख्या सर्वाधिक है वह है आपके उत्तर प्रदेश में, ठीक। ऑप्शन आपका ए जो है बिल्कुल करेक्ट है। और चालीस नंबर जो प्रश्न है कि निम्न में से कौन सी ठंडी जलधारा है? तो ठंडी जलधारा की हम लोग बात करें जो लैब्राडोर है ये आपको सबसे ठंडी जलधारा है, ठीक। अगला यहाँ से हम लोग का इकतालीस नंबर जो प्रश्न है कि चौरासी सौ सत्तर यानी कि आठ हज़ार चार सौ सत्तर मीटर की ऊंचाई पर विश्व का पांचवा सबसे बड़ा पर्वत कौन सा है? तो विश्व का सबसे जो पांचवा पूछा गया कि सबसे बड़ा है तो वह आपका मकालू है, ठीक। चलिए नेक्स्ट प्रश्न यहाँ से हम लोग का है कि अल्मा, यहाँ पर अल्मा लाता किस देश की राजधानी है? तो ये अल्मा लाता जो है ये कजाकिस्तान की राजधानी है। नेक्स्ट प्रश्न हम लोग का है कि पश्चिम बंगाल का प्रमुख खनिज उत्पादक कौन सा है? तो पश्चिम बंगाल का जो प्रमुख प्रमुख खनिज उत्पादक है वह आपका यहाँ से कोयला हो जाएगा, ठीक। पश्चिम बंगाल में सबसे अधिक कोयला। चलिए अगला प्रश्न यहाँ से हम लोग का है कि कौन सा सबसे चमकीला ग्रह है? तो सबसे जो चमकीला होता है वह शुक्र होता है, ठीक। अगला प्रश्न है कि सूर्य ग्रहण होता है जब, देखिए यहाँ पर सूर्य ग्रहण कब होता है? तो जब जो है सूर्य और पृथ्वी, आपको याद रखना है कि जब सूर्य और पृथ्वी के बीच में चंद्रमा आ जाता है, क्या होता है कि जब सूर्य और पृथ्वी के बीच में जब चंद्रमा ये चला जाएगा तब क्या होता है कि यह सूर्य ग्रहण लग जाता है, ठीक। चलिए अगला प्रश्न यहाँ से हम लोग का है कि निम्नलिखित में से किस ग्रह का कक्ष पृथ्वी से सबसे अधिक नज़दीक है? तो पृथ्वी के सबसे जो अधिक नज़दीक है, यहाँ से ऑप्शन देख लीजिए, शनि है, बुध है और यहाँ से ऑप्शन दिया गया है कौन कौन सा है, शनि बुध है, बृहस्पति है और शुक्र है, कौन सा होगा? तो आपका राइट आंसर यहाँ पर आपका किसके साथ चला जाएगा? राइट आंसर शुक्र के साथ चला जाएगा, ठीक। चलिए अगला प्रश्न है कि भारत में अंतिम मुगल सम्राट कौन था? तो अंतिम मुगल सम्राट हम लोग बात करें तो यहाँ पर हम लोग का जो है बहादुर शाह जो जफर होता है, हालांकि इसमें दिया नहीं गया है, तो यहाँ से अकबर दिया गया है, औरंगजेब और मोहम्मद बिन शाह है, तो कौन सा होगा? इसमें से कोई नहीं होगा, इनमें से कोई नहीं होगा, ठीक। चलिए अगला प्रश्न है कि पुराणों की कुल संख्या कितनी है? तो पुराणों की कुल संख्या अठारह है, ठीक। अगला पॉइंट हम लोग का है कि बौद्ध धर्म के संस्थापक सिद्धार्थ या फिर गौतम बुद्ध का जो जन्म किस स्थान पर हुआ था? तो उनका जो जन्म है वह है आपको लुम्बिनी में हुआ था, ठीक। चलिए अगला प्रश्न यहाँ से हम लोग का है कि पहला मुस्लिम आक्रमणकारी सन 712 में भारत आया था, उसका क्या नाम था? देखिए यहाँ पर सबसे पहले जो मुस्लिम आक्रमणकारी 712 ईस्वी में जो भारत आया था उसका नाम क्या था? मोहम्मद गोरी, बाबर, अलाउद्दीन खिलजी या फिर मोहम्मद बिन कासिम, कौन सा होगा? तो आपका राइट आंसर कौन सा होगा? राइट आंसर होगा मोहम्मद बिन कासिम, जो कि 712 ईस्वी में भारत आया हुआ था, ठीक। चलिए अगला प्रश्न है कि आगरा नगर को तत्कालीन भारत की राजधानी किस मुगल शासक ने बनाया था? तो आगरा जो राजधानी बनाया गया था यह आपको सुल्तान सिकंदर लोदी के द्वारा बनाया गया था। ऑप्शन सी इसमें बिल्कुल करेक्ट है। और अगला प्रश्न हम लोग का है कि भारत में सर्वप्रथम 16 अप्रैल अठारह सौ तिरपन को प्रथम रेलगाड़ी चलाई गई, उस समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? देखिए आपको बताना है कि अठारह सौ तिरपन में जो है भारत में जो है गवर्नर जनरल कौन थे? तो आपका राइट आंसर उस समय लॉर्ड डलहौजी थे, ठीक। ऑप्शन बी जो है बिल्कुल करेक्ट है। और अगला प्रश्न यहाँ से हम लोग का तिरपन नंबर है कि निम्नलिखित में से किस प्रदेश में सर्वाधिक जनजातियाँ पाई जाती है? देखिए यहाँ पर सर्वाधिक जो जनजातियाँ की हम लोग बात करें तो मध्य प्रदेश आपका प्रथम स्थान पर होगा, ठीक। चलिए अगला प्रश्न है कि गायत्री गायत्री मंत्र का सर्वप्रथम उल्लेख कहाँ मिलता है? तो इसका उल्लेख जो है ऋग्वेद में मिलता है, ठीक। अगला प्रश्न हम लोग का है कि विश्व का कौन सा देश ऊन का सर्वाधिक उत्पादन करता है? तो आपका राइट आंसर होगा देखिए जो ऑस्ट्रेलिया है ये ऊन का सबसे अधिक उत्पादन करता है, ठीक। अगला है कि महान दार्शनिक प्लेटो किस देश के निवासी थे? जो जो प्लेटो थे वह ग्रीस के निवासी थे, ठीक। चलिए अगला प्रश्न है कि पंडित जवाहरलाल की निम्नलिखित कृतियों में से किस पर जो है दूरदर्शन सीरियल बन चुका है? तो दूरदर्शन जो सीरियल बन चुका है भारत एक खोज, इस पर जो है दूरदर्शन सीरियल बन चुका है, ठीक। चलिए अगला यहाँ से अंठावन नंबर जो प्रश्न है कि जहांगीर का मकबरा कहाँ है? तो आपका राइट आंसर होगा ये लाहौर में है, ठीक। चलिए अगला प्रश्न है कि किस मुगल सम्राट के शासनकाल को स्वर्णिम युग के नाम से जाना जाता है? बहुत ही अच्छा प्रश्न है कि स्वर्णिम युग के नाम से जो है किस सम्राट का जो है शासनकाल जाना जाता है? तो आपका राइट आंसर होगा शाहजहाँ के शासनकाल को स्वर्णिम युग के नाम से जाना जाता है।
अगला यहाँ से प्रश्न है कि मोहनजोदड़ो कहाँ स्थित है? तो मोहनजोदड़ो जो अभी आपको वर्तमान में ये सिंध प्रांत में स्थित है, ठीक। चलिए यहाँ से हम लोग का जो है सामान्य विज्ञान यानी कि आपके साइंस का प्रश्न जो है ये शुरू हुआ। प्रश्न है कि इलेक्ट्रॉन वाहन करते हैं, क्या वाहन करते हैं? तो यह जो आपका एक यूनिट जो है ऋण आवेश वाहन करते हैं, ठीक। चलिए अगला प्रश्न यहाँ से हम लोग का है कि कम यहाँ पर कार्बोरंडम का प्रयोग निम्नलिखित में से किस रूप में किया जाता है? तो कार्बोरंडम का प्रयोग जो है, हालांकि देखिए उर्वरक है और पेंट है, औषधि है, हालांकि इसमें इनमें से कोई नहीं होगा, ठीक। आप ऑप्शन आप लोग जो है डी लगा लीजिएगा, ठीक। चलिए अगला प्रश्न हम लोग का है कि तेल दीप में बत्ती का तेल डॉट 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 के कारण ऊपर उठता है, किसके कारण ऊपर उठता है? तो यह जो होता है आपका कोशिका को केशिक क्रिया, यहाँ पर देखिए केशिका क्रिया के कारण जो है ऊपर उठता है, ठीक। चलिए अगला प्रश्न हम लोग का है कि सूखा बालू चमकीला क्यों दिखाई देता है जबकि गीला बालू धूतहीन होता है? तो देखिए ऐसा इसलिए होता है कि इसका जो कारण है परावर्तन के कारण ये होता है, ठीक। ऑप्शन आपका बी जो है बिल्कुल करेक्ट है। और अगला यहाँ से हम लोग का जो प्रश्न है कि मनुष्य के लिए सबसे हानिकारक विकिरण कौन सा है? तो मनुष्य के लिए सबसे हानिकारक होता है ये गामा किरण जो सबसे हानिकारक होता है, ठीक। चलिए अगला यहाँ से हम लोग का प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? देखिए इसमें से बताना है कि कौन सा कथन जो है गलत है। तो हालांकि यहाँ पर जो है रक्त अम्लीय होता है, ये गलत है। रक्त जो होता है क्या होता है कि क्षारीय होता है जिसका पी एच मान सात पॉइंट चार होता है, ठीक। अगला यहाँ से प्रश्न है कि निम्नलिखित में से सदिश राशि है कौन सा? तो सदिश राशि इसमें से आपका वेग जो होता है ये सदिश राशि है, आपका जो राइट आंसर होगा ये बिल्कुल सही है, ठीक। चलिए अगला यहाँ से हम लोग का अड़सठ नंबर जो प्रश्न है, यहाँ से प्रश्न कह रहा है कि चार जोड़ों में क्रमशः O two, C O two, H two और एन टू गैस भरी है, तो निम्नलिखित में से किस परीक्षण के द्वारा इन चारों गैसों का पहचान की जा सकती है? तो इन देखिए इन चारों गैसों का जो पहचान किया जा सकता है, यहाँ पर देख लीजिए चार दिया गया है कि गैस में जलता हुआ कागज़ डालकर और गैस में जलता हुआ जो मैग्नीशियम का टुकड़ा डालकर, चूने के पानी से गैस को गुजार कर, उपयुक्त में से किसी से नहीं, तो आपका राइट आंसर होगा उसका जो पहचान है इनमें से किसी के द्वारा नहीं होगा, ठीक। चलिए अगला प्रश्न है कि खाद्य ऊर्जा किसके द्वारा प्रदर्शित की जाती है? तो यह प्रदर्शित किया जाता है कैलोरीज में, ठीक। चलिए अगला प्रश्न यहाँ से हम लोग का है कि जल का किस तापमान पर सबसे अधिक आयतन होता है? तो सबसे अधिक जो आयतन होता है वो आपको चार डिग्री सेल्सियस पर होता है, ठीक। अगला प्रश्न है कि विद्युत बल्ब में कौन सी गैस उपयुक्त होती है? तो विद्युत बल्ब में जो होता है आपका अक्रिय गैस जो है उपयुक्त होता है, ठीक। चलिए नेक्स्ट प्रश्न यहाँ से हम लोग का है कि दूर की वस्तुओं को देखने के लिए किस उपकरण का प्रयोग किया जाता है? तो दूर को देखने, दूर की वस्तु देखने के लिए आपको क्या है कि कौन से उपकरण, तो यहाँ पर देखिए बाइनोक्यूलर दूरबीन, क्या है बाइनोक्यूलर दूरबीन का जो है यहाँ पर, हालांकि दूरबीन ही आपका राइट आंसर है, ठीक। चलिए अगला तिहत्तर नंबर जो प्रश्न है कि निम्नलिखित में से सबसे कठोर यहाँ पर कौन सी चीज़ है? तो सबसे कठोर यहाँ से आपका कौन सा होगा, राइट आंसर आप लोग हीरा कर लीजिएगा, ठीक।
चलिए नेक्स्ट प्रश्न यहाँ से हम लोग का जो चौहत्तर नंबर है कि बैरोमीटर का उपयोग है। देखिए यहाँ पर बैरोमीटर का उपयोग क्या होता है, तो वायुमंडलीय दाब का जो है मापन करता है ये बैरोमीटर, ठीक। चलिए अगला प्रश्न है कि भूकंपन किस उपकरण से नापते हैं, तो देखिए जो भूकंपन होता है आपको ये सिस्मोग्राफ से मापा जाता है। ऑप्शन आपका सी जो है बिल्कुल करेक्ट है। और अगला प्रश्न है कि वह तत्व जिसका परमाणु क्रमांक एवं परमाणु भार समान होते हैं उसको कहते हैं, क्या कहते हैं? तो देखिए परमाणु जो है क्रमांक और परमाणु भार यदि समान होता है तो उसको कहा जाता है, ये यहाँ पर कौन सा तत्व है, यहाँ पर वह तत्व बताना है, तो वह तत्व आपका हाइड्रोजन होता है, ठीक। चलिए अगला प्रश्न है कि दांत व हड्डियों में उपस्थित रहता है क्या? तो दांत और हड्डियों में जो आपको कैल्शियम फॉस्फेट उपस्थित रहता है। नेक्स्ट प्रश्न है कि सामान्यतः द्रव्य ऊंचे तल से नीचे तल की ओर प्रवाहित होते हैं, तो निम्नलिखित में से, यहाँ पर निम्नलिखित में से कौन सा जो द्रव्य है ग्लास में रखकर ऊपर, यहाँ पर ग्लास में रखने पर जो है ऊपर की ओर चढ़ सकता है, तो यह ऊपर की ओर जो चढ़ सकता है वो कौन है पूछा गया है, तो आपका द्रव्य हीलियम जो है ऊपर की ओर चढ़ सकता है, ठीक। अगला प्रश्न हम लोग का है कि अस्पष्टता प्रतिध्वनि तभी सुनी जा सकती है जब परावर्तन सतह की ध्वनि स्रोत से जो है न्यूनतम दूरी पर हो लगभग कितना, तो ये न्यूनतम दूरी पर लगभग सत्रह मीटर हो तभी सुनी जा सकती है। अगला प्रश्न हम लोग का है कि कीट निम्नलिखित में से संबंधित है किससे, तो जो देखिए कीट जो होता है यह आपको आर्थ्रोपोडा से संबंधित होता है, ठीक। और आर्थ्रोपोडा के अंदर वो आते हैं जिसकी टांग होती है। अगला प्रश्न हम लोग का है कि एलिसा परीक्षण किसके लिए निर्देशित है, तो ये एड्स के लिए, ठीक। चलिए अगला प्रश्न है कि मानव शरीर का सामान्यतः तापक्रम होता है, तो सामान्यतः जो तापक्रम होता है वो सैंतीस डिग्री सेल्सियस में होता है, ठीक। ऑप्शन आपका ए जो है इसमें बिल्कुल करेक्ट है। और अगला प्रश्न यहाँ से हम लोग का है कि संतुलित भोजन में होता है क्या होता है, तो संतुलित भोजन में जो होता है वो आपका सूक्ष्म व व्यापक पोषक होते हैं, ठीक। अगला प्रश्न हम लोग का है कि गैमेट की शुद्धता के नियम का प्रतिपादन किया था किसने, तो यह प्रतिपादन मेंडल के द्वारा किया गया था। अगला प्रश्न है कि किसी तारे की दूरी को नापने के लिए प्रयोग किया जाता है, यहाँ पर प्रयुक्त यूनिट क्या है, तो तारे के जो दूरी है वह आपको प्रकाश वर्ष में मापा जाता है। अगला प्रश्न है कि किस वैज्ञानिक ने शुद्ध क्रिस्टल अवस्था को सर्वप्रथम अलग किया, तो यह सबसे पहले जो अलग किया गया था यह डब्ल्यू एम स्टैनले के द्वारा अलग किया गया। अगला प्रश्न यहाँ से सतासी नंबर है कि ध्वनि की गति अधिकतम कहाँ होती है, तो ये जो अधिकतम होता है ये इस्पात में होता है, ठीक। अगला अट्ठासी नंबर प्रश्न है कि हाइग्रो, यहाँ पर देख लीजिएगा हाइग्रो है, हाइग्रो क्या नापता है, तो आपका राइट आंसर होगा ये आपेक्षिक जो है आर्द्रता मापता है हाइग्रोमीटर, ठीक। चलिए अगला नवासी नंबर जो प्रश्न है आपका कि निम्नलिखित में से किस खनिज में ऑक्सीजन नहीं होता है, तो ऑक्सीजन जो नहीं होता है वो क्रायोलाइट में नहीं होता है।
अगला जो है आपका नब्बे नंबर प्रश्न है कि राइबोजियम किसका एक प्रकार है? तो राइबोजियम जो होता है यह आपको सहजीवी जीवाणु जो कि बैक्टीरिया का एक प्रकार होता है, ठीक। ऑप्शन आपका इसमें बी जो है बिल्कुल करेक्ट है। और यहाँ तक हम लोगों ने जो है नब्बे नंबर जो प्रश्न था हम लोग कंप्लीट कर लिया। और यहाँ से देख लीजिए इक्यानवे नंबर से आपका जो है जीके जी जो मैथ का प्रश्न स्टार्ट होता है, आपको इक्यानवे से लेकर के सौ तक जो प्रश्न दस होंगे ये मैथ का है, तो आप लोग इसको सॉल्व करिए। और अभी मैं आपको आंसर इसका बता दे रहा हूँ, ठीक। आपका जो ये प्रश्न है स्पष्ट रूप से देख रहे हैं, तो इक्यानवे नंबर का राइट आंसर आप लोग दस कर लीजिएगा, ठीक। और इसका जो आपको सॉल्यूशन है तो इसी वीडियो के अंत में आपको देखने को मिल जाएगा। यदि कोई भी प्रश्न आपसे फंसा हो तो आप लोग उसका सॉल्यूशन देख लीजिएगा, ठीक। चलिए बानवे नंबर यहाँ से हम लोग का जो प्रश्न है तो बानवे नंबर का राइट आंसर आप लोग यहाँ से बीस रुपया कर लीजिए। और तिरानवे नंबर यहाँ से, तो तिरानवे का राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? तिरानवे का राइट आंसर आपको बारह पॉइंट पाँच हो जाएगा। और जो चौरानवे है तो चौरानवे का राइट आंसर नौ सेंटीमीटर, ठीक। चलिए यहाँ से आपका पंचानवे है तो पंचानवे का राइट आंसर आपको यहाँ पर छब्बीस पॉइंट दो पाँच किलोमीटर प्रति घंटा होगा। और छियानवे नंबर देख लीजिए, आप पहले ये इस ग्राफ को देख लीजिए, ठीक। और इसी आपको ग्राफ में आपको वृत्त का क्षेत्रफल ज्ञात करना है, ठीक। तो आपका वृत्त का क्षेत्रफल देख लीजिए क्या होगा, वृत्त का क्षेत्रफल इसमें आपका राइट आंसर बिल्कुल बिल्कुल यहाँ से छः सौ सोलह वर्ग सेंटीमीटर होगा, ठीक। चलिए अगला यहाँ से संतानवे नंबर जो प्रश्न है तो संतानवे का राइट आंसर पंद्रह प्रतिशत हो जाएगा। और अगला यहाँ से अंठानवे नंबर है तो अंठानवे का राइट आंसर आपको एक सौ पचास मीटर, ठीक। चलिए यहाँ से निन्यानवे नंबर जो प्रश्न है तो निन्यानवे नंबर का राइट आंसर आप लोग दस प्रतिशत कर लीजिए। और यहाँ से सौ नंबर जो प्रश्न है तो सौ का राइट आंसर आपको छः होगा, ठीक। ऑप्शन आपका सी जो है बिल्कुल करेक्ट है। और चलिए इसका जो आप लोग सॉल्यूशन देख लीजिए, जो कोई भी प्रश्न फंसा हो तो आपको सॉल्यूशन में, ठीक, यहाँ से सॉल्यूशन इसके बाद यहाँ रहा। देखिए आपका इक्यानवे नंबर से, देखिए यहाँ पर जो ट्रिक के साथ भी आपको सॉल्यूशन देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पर देख लीजिए ये इक्यानवे नंबर का है, फिर आपका यहाँ से बानवे नंबर है और बानवे के बाद यहाँ पर ट्रिक से जो है तिरानवे नंबर है, ठीक। तिरानवे के बाद यहाँ से आपका चौरानवे नंबर, ठीक, नौ सेंटीमीटर। और फिर आपका यहाँ से पंचानवे छब्बीस पॉइंट दो पाँच किलोमीटर प्रति घंटा। और छियानवे नंबर का आपको छः सौ सोलह वर्ग सेंटीमीटर। और फिर आपका यहाँ से संतानवे का जो है पंद्रह प्रतिशत, अंठानवे का आपको एक सौ पचास, निन्यानवे का जो सौ दस प्रतिशत। और ये जो सौ नंबर जो हम लोग का ये सेट का ये अंतिम प्रश्न है तो इसका राइट आंसर छः हो जाएगा, ठीक। तो आप लोग सभी प्रश्नों को कंप्लीट कर लीजिए। और ये जो हम लोग का Practice Set था तो Practice Set आठ था और जो सेट नौ है आपको कल आठ बजे प्रोवाइड किया जाएगा। तो आप लोग कल आठ बजे जो है लाइव क्लास में जुड़िएगा। और आप लोग इसमें कमेंट कर दीजिए कि इसमें आपका जो कितना स्कोर कर पाए हैं, क्योंकि हम लोगों ने इसमें जो है सौ प्रश्नों को कंप्लीट कर लिया, ठीक। यदि किसी प्रश्न में आपको दिक्कत हो तो आप लोग ये भी कमेंट कर दीजिएगा, ठीक। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए थैंक्स, ऑल द बेस्ट.